हेलो बच्चों, welcome to Mr.Blackboard. तो आज हम पढ़ाने वाले हैं 12th class और मैथ, मैथ की एक्सरसाइज 1.1। पहला चैप्टर है Relation and function और इसकी पहली एक्सरसाइज, एक्सरसाइज 1.1, इसका हम आज केवल introduction करेंगे इस वीडियो में। अगर हमारे introduction अच्छे से समझ में आ जाएगा, बेसिक चीज़ समझ में आ जाएगी, तो हम आराम से वो सारे क्वेश्चन सॉल्व कर सकते हैं। तो ध्यान से देखिए, समझ में आएगा बिल्कुल। आप बिल्कुल हमारे साथ बने रहिए, हम विश्वास दिलाते हैं भाई आपको कि बिल्कुल अच्छे से समझ में आएगा। Relation and function चैप्टर एक ऐसा है, थोड़ा सा बच्चों को टफ लगता है, तो बच्चे कभी-कभी छोड़ देते हैं, लेकिन अगर आप हमारे साथ बने रहेंगे तो बहुत इजी और आसान तरीके से हम समझाने की कोशिश करेंगे और आपकी समझ में भी आएगा। चलिए तो चलते हैं फिर एक्सरसाइज 1.1 और केवल आज introduction, इस वीडियो में केवल introduction. 11th class में आप पढ़ चुके हैं सेट। सेट क्या होता है? Well defined collection of things is called set. Set के बारे में आप लोग जानते हैं। सेट क्या है? वेल डिफाइंड, कोई भी बिल्कुल डिफाइंड चीज़ जो है उनका कलेक्शन। अब मान लीजिए हमारे पास एक सेट है, सेट, सेट के जो हमारे अंदर वैल्यू दे रखी होती है उसको हम मिडिल ब्रैकेट में रखते हैं वन कॉमा टू, ए की सेट की वैल्यू दे रखी है, ऐसे बी की वैल्यू दे रखी है फोर कॉमा फाइव। अब इनका हम relation कैसे निकालें, तो देखिए relation निकालने के लिए जो ए की वैल्यू है, ये जो ए सेट है इसका relation 1 और 2 का relation, 1 का relation 4 के साथ भी है, 1 का relation 5 के साथ भी है, ऐसे ही 2 का relation 4 के साथ भी है और 2 का relation 5 के साथ भी है। तो इन दोनों का हम क्रॉस प्रोडक्ट कर देंगे, मल्टीप्लाई कर देंगे। A cross B equal to middle bracket 1 का relation 4 के साथ यानी कि वन कॉमा फोर, वन का relation 5 के साथ भी यानी कि वन कॉमा फाइव, ऐसे ही 2 का भी लिख दिया मैंने टू कॉमा फोर और टू कॉमा फाइव। तो ये हमारे क्रॉस प्रोडक्ट में ये वैल्यू निकल के आएंगी कि ये relation इनका है। अब हमको क्या पता है कि relation जो होता है वो इक्वल होता है या तो सबसेट के या इक्वल होता है ए और बी के क्रॉस प्रोडक्ट के, ये relation होता है। हम मान लीजिए हमको एक relation दे रखा है कि r equal to x comma y such that y equal to two x, तो हमें आर की जो पॉसिबल वैल्यू है, जो relation है इस वाले function में, वो हमें कैसे पता चलेगी? तो देखो ये होती है x, ये y, ये x, ये y, और y equal to two x दे रखा है। तो y equal to two x का मतलब है कि अगर हम यहाँ x की कोई भी, जैसे मान लीजिए इसमें x की वैल्यू वन है, अब मैं यहाँ पे टू एक्स दे रखा है, टू मल्टीप्लाई वन करूँ तो y की वैल्यू आ जाएगी टू। कहीं पे टू है y की वैल्यू नहीं है, यहाँ पे भी वन होगा तो टू पे आएगी वैल्यू। अब मैं यहाँ टू जो दे रखी है x की वैल्यू वो पुट करके देखता हूँ तो हमारे पास आएगी, अगर हम यहाँ टू मल्टीप्लाई टू, टू की वैल्यू मतलब x की वैल्यू अगर हम टू पुट करें तो y की वैल्यू फोर आएगी, तो हमारे पास ये आएगी वैल्यू। तो जो relation जो होगा वो होगा टू कॉमा फोर। समझ में बात आ रही है? अगर समझ में नहीं आ रही हो तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। अच्छा, आपने एक चीज़ और पढ़ी होगी, जैसे मान लीजिए x कॉमा वाई, ये जो दो चीज़ होती हैं, दो चीज़ होती है ना ये, इसमें ये क्या होता है, इसको बोलते हैं डोमेन, डोमेन, और इसको क्या बोलते हैं, रेंज। ये रेंज कहलाती है। ध्यान रखना, ये थोड़ी सी इंपॉर्टेंट चीज़ है। इसको डोमेन बोलते हैं, इसको रेंज बोलते हैं, ठीक है। चलिए अब इसके बाद में आगे बात करते हैं थोड़ी सी। नेक्स्ट हमारा जो टॉपिक है वो है टाइप्स ऑफ relation. Relation के टाइप, कितने टाइप के relation होते हैं? तो देखिए भैया, आपने पढ़ा होगा एम्प्टी सेट, ऐसे ही एक relation होता है, पहला relation, उसको बोलते हैं एम्प्टी relation. सही से दिखाई दे रहा है? नहीं दिखाई दे रहा तो कमेंट कर देना, वैसे सही दिखाई दे रहा है। कल से मैं दूसरा पेन रखूँगा, वही रेड पेन मिला मुझे तो मैंने ये रख लिया, कोई नहीं, कल से मैं दूसरा देखूंगा, कोशिश करूंगा। तो टाइप्स ऑफ relation में सबसे पहला relation हमारा एम्प्टी relation. एम्प्टी relation क्या होता है? Relation को आर से रिप्रेजेंट करते हैं। आर इक्वल टू क्या होना होएगा, फाई। जहां आर इक्वल टू फाई हो वहां पे एम्प्टी relation होता है। चलिए एक एग्जाम्पल से समझ लेते हैं, एग्जाम्पल ले लेते हैं एक एग्जाम्पल, जैसे कि मान लीजिए अभी हमने ऊपर ए और बी का क्रॉस प्रोडक्ट लिया था, जिसमें उसकी वैल्यू क्या थी, वन कॉमा फोर One comma five, two comma four and two comma five, ये थी। अब मान लीजिए हमसे कहा जाए, हमको दे रखा हो, हाँ चलो हमको दे रखा हो कि r equal to x comma y such that y equal to x square. X और y ऐसे होने चाहिए कि y की जो y जो है वो x square के इक्वल हो, ठीक है। मैं मिडिल ब्रैकेट थोड़ा ऐसा ही लगाता हूँ तो उसके लिए देखो, अब देखो यहाँ पे हम देखते हैं, देखो अगर x की वैल्यू मैं वन रखूँ तो वन का स्क्वायर वन होगा, यानी कि y, y की वैल्यू भी वन आएगी। तो यहाँ वन कॉमा वन कहीं नहीं है, यहाँ पे भी वन कॉमा वन आएगी। अगर मैं y की वैल्यू यहाँ पे टू पुट करता हूँ, टू टू या फोर, फिर तो आ जाएगी भाई ये वैल्यू। चलिए मैं यहाँ पे q कर देता हूँ, q x की वैल्यू q। अब देखो अब कहीं नहीं आएगी। अगर यहाँ टू पुट करूँगा तो एट आएगी, यहाँ पे भी टू पुट करूँगा तो एट आएगी x की y की वैल्यू। तो यानी कि जहाँ पे Relation में इस सेट में से, इस पूरे सेट में से y की वैल्यू कहीं पर भी ना मिले हमें, Relation कोई भी ना मिले हमें, वहाँ जहाँ पे r की वैल्यू कोई भी ना मिले, यानी कि r equal to five हो, वहाँ होता है हमारा एम्प्टी Relation. शायद समझ में आ गया होगा। चलते हैं नेक्स्ट अगले पेज की तरफ। चलिए इसके बाद में सेकंड जो होता है, सेकंड दूसरा होता है यूनिवर्सल Relation. समझ में आ रहा है? यूनिवर्सल Relation. यूनिवर्सल Relation क्या होता है? जहां r इक्वल टू क्या हो, a क्रॉस बी, यानी कि जहां पे सारे के सारे Relation A और B के आपस में मिल जाए, सारे Relation इन दोनों के मैच कर जाए, वहां यूनिवर्सल Relation होता है। ठीक, इसके बाद में नेक्स्ट Relation है हमारा, इसी में बता देता हूँ। चलो, universal relation R equal to A cross B. इसमें यूनिवर्सल Relation जो है वो तीन तरीका का होता है। सबसे फर्स्ट, फर्स्ट टाइप का, या मैं ए लिख दूं, ए कौन सा होता है? रिफ्लेक्सिव। यूनिवर्सल Relation में सबसे पहला होता है रिफ्लेक्सिव।
रिफ्लेक्सिव Relation. देखो यूनिवर्सल Relation का मतलब जहाँ पे Relation क्या हो, ए क्रॉस बी का, और उसमें भी इसका ये जो है Relation तीन तरीका का होता है। पहला Relation है रिफ्लेक्सिव Relation। रिफ्लेक्सिव Relation क्या होना चाहिए, जहाँ आर की वैल्यू आर Relation क्या होना चाहिए, A comma A, B comma B, C comma C, इस तरीका का अगर Relation आता है, इस तरीका का अगर Relation आता है तो हमारा Relation कहलाएगा रिफ्लेक्शन। अभी आपकी शायद समझ में कम आए, लेकिन जैसे ही मैं क्वेश्चन बताऊंगा आपकी फटाक से समझ में आ जाएगा। चलिए इसके बाद में नेक्स्ट जो Relation है हमारा बी, दूसरा वो Relation होगा हमारा कौन सा, symmetric, symmetric relation. Symmetric relation, symmetric relation कौन सा होगा, जहां R equal to A comma B, A का Relation ए और बी के साथ भी होना चाहिए और बी कॉमा ए हो, ध्यान रखना, जहां ए कॉमा बी और बी कॉमा ए इस तरीका की Relation आए तो उसे बोलते हैं सिमेट्रिक Relation. इसके बाद में नेक्स्ट Relation है इसका, उसे बोलते हैं हम सी, सी नाम दे दूंगा इसको। तीसरा Relation है transitive, transitive relation. Transitive relation में क्या है, जहां Relation जो होना चाहिए, यदि ए कॉमा बी है और बी कॉमा सी है तो हमारा ए कॉमा सी भी यदि आ जाता है Relation में तो वो Relation जो होएगा वो होगा ट्रांजिटिव। तो ये यूनिवर्सल Relation, इसके तीन। अच्छा, यहाँ पे ये मान लीजिए कोई क्वेश्चन दे रखा है जिसमें रिफ्लेक्सिव भी Relation आ रहा है, सिमेट्रिक भी आ रहा है और हमारा ट्रांजिटिव भी आ रहा है। यदि तीनों Relation आ रहे हैं तो उसको नाम हम क्या देते हैं थर्ड में, अगर तीनों Relation हमारा सेटिस्फाइड कर रहा है कोई भी क्वेश्चन तो उसको हम बोलते हैं इक्विवेलेंस।
Relation. ठीक है भाई, जहाँ पे ये तीनों Relation रिफ्लेक्सिव, सिमेट्रिक, ट्रांजिटिव, अगर तीनों ही Relation हमारे आ जाते हैं तो उसको बोलते हैं हम इक्विवेलेंस Relation. तो ये एक्सरसाइज 1.1 का इंट्रोडक्शन पार्ट था। आशा करते हैं आपकी समझ में आया होगा। अगर समझ में आया हो तो चैनल को हमारे को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें और ज़्यादा से ज़्यादा बच्चों तक पहुंचाएं ताकि उन लोगों को भी बेनिफिट मिल सके जो पैसे ना दे करके पैसे नहीं दे सकते हैं। तो उनके बेनिफिट के लिए मैं ये वीडियो बना रहा हूँ ताकि हर एक बच्चा पढ़ सके और हर एक बच्चा आगे बढ़ सके। Thank you.